एक पारपुन है स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल हिंदी सनमार्ग में आज हम इस कक्षा के अंत्रगत कक्षा साथ हिंदी वाटिका का पाठ तेरे गिल्लू का अध्यन करेंगे जो की महादेवी परसाथ द्वारा रिचित है किरपय वीडियो को लाइक करें शेयर करें परसाथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें पार्ट परीचे देगे किल्लू महादेवी वर्मा द्वारा लिखा गया एक रेखा चित्र है इस पार्ट में उन्होंने एक गिलहरी के साथ अपनी आत्मियता का अति सजी वर्णन किया है सौन जोही में आज एक पीली कली लगी है इसे देखकर अनायास ही उस छोटे जीव का इसमर्ण हो आया जो इस लता की सगन हरित्मा में छिपकर बैठा था और फिर मेरे निकट पहुंचते ही कंदे पर कूद कर मुझे चोका देता था तब मुझे कली की खोज रहती थी पर आज उस लगू प्राण की खोज है प्रन्तु वह तो अब तक इस सौन जोही की जड़ में मिट्टी होकर मिल गया होगा कौन जाने सौन निमकली के बहाने वही मुझे चोकाने उपर आ गया हो अचानक एक दिन सवेरे कमरे में से बरामदे में आकर मैंने देखा दो कों में एक गमले के चारोड चौँ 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 से चौँ चौँ जैसा खेल खेल रहे हैं ये काग भुसंडी भ विचितर पक्सी है एक साथ समादृत अनादृत अति समानित अति अवमानित हमारे बेचारे पुर्खे न गरूर के रूप में आ सकते हैं न मयूर के न हंस के उन्हें पितर पक्स में हम से कुछ पाने के लिए काग बनकर ही अवत्रीन होना पड़ता है इतना ही नहीं हमारे दूरस्त प्रियजनों को भी अपने आने का मदूर संदेश इनके करकश स्वर में ही देना पड़ता है दूसरी और हम कोवा और काउं काउं करने को अव मानना के अर्थ में ही परियुक्त करते हैं मेरे काग पुरान के विवेचन में अचानक बाधा पड़ी क्योंकि गमले और दिवार की संदी में छिपे एक छोटे से जीव पर मेरी दरश्टी रुग गई निकट जाकर देखा गिलहरी का छोटा सा बच्चा है जो संबवत है गोंसले से गिर पड़ा है और अब कोवें जिसमें सुलब आहार खोज रहे हैं काग द्वय की चौचों के दो घाव उस लगू प्राण के लिए बहुत थे आते वे निश्चेष्ट सा गमले से चिप्टा पड़ा था सबने कहा कोवें की चौच का घाव लगने के बाद वे बच नहीं सकता आते इसे ऐसे ही रहने दिया जाए परंतु मन नहीं माना उसे होले से उठा कर अपने कमरे में लाई फिर रूई से रख पहुँचकर घाव पर पैंसलीन का मरहम लगाया रूई की पतली बत्ती दूद से बिगो कर जैसे तैसे उसके नन्ने से मूँ में लगाई पर मूँ खुलना सका और दूद की बूंदे दोनों और लुड़क गई कई गंटे के उपचार के उपरांद उसके मूँ में एक बूंद पानी टपकाया जा सका तीसरे दिन वे इतना अच्छा और आस्वास्त हो गया कि मेरी उंगली अपने दोनों नन्ने पंजों से पकड़कर नेले कांच के मौतियों जैसी आँखों से इधर उधर देखने लगा तीन चार मास में उसके सिनिक दरोय धब्यदार पूंच चंचल चमकिली आँखे सब को विस्मित करने लगी हमने उसकी जातिवाचक संग्या गव्यक्तिवाचक का रूप दे दिया और इस परकार हम उसे गिल्लू कहकर बुलाने लगी मैंने फूल रखने की एक हलकी डलिया से रूई बिछा कर उसे तार से खिड़की पर लटका दिया महीं दो वर्ष गिल्लू का घर रहा वैस्वयम हिलाकर अपने घर में जूलता और अपनी कांच के मन को सियांकों से कमरे के भीतर और खिड़के से भागने जाने क्या-क्या देखता समझता रहता था परंतु उसकी समझदारिय और कार्यकलाब पर सबको आश्चरिय होता था जब मैं लिखने बैठती तब अपनी और मेरा ध्यान आकरसित करने की उसे इतनी तिर्विच्छा होती थी कि उसने एक अच्छा उपाय खोज निकाला वे मेरे पेर तक आकर सर से परदे पर चट जाता और फिर उसी तेजी से उतरता उसका यह दोडने का क्रम तब तक चलता जब तक मैं उसे पकड़ने के लिए ने उठती कभी मैं गिल्यू को पकड़कर एक लंबे लिफाफे में इस परकार रख देती कि उसके अगले दो पंजयो और सिर के अत्रिक सारा लगूगात लिफाफे के भीतर बंद रहता इस अद्बुती इस्तिती में कभी कभी घंटों मेज बर दिवार के सारे खड़ा रहकर वे अपनी चमकिली आँखों से मेरा कार्य कलाप देखा करता भूक लगने पर चिक चिक करके मानू वे मुझे सूचना देता और काजो या बिस्किट मिल जाने पर उसी इस्तिती में लिफाबे से वे बाहर वाले पंजों से पकड़ कर उसे कुतरता रहता फिर गिल्लू के जीवन का पर्थम वसंत आया नीम चमेली की गंद मेरे कमरे में होले होले आने लगी बाहर की गिलेरिया खिड़की की जाली के पास आकर चिक चिक करने ने जाने क्या कहने लगी गिल्लू को जाली के पास बैटकर अपने पंद से बहार जांकते देख मुझे लगा कि इसे मुक्त करना आवशक है मैंने कीले निकाल कर जाली का एक कोना खोल दिया और इस मार्ग से गिल्लू ने बहार जाने पर सचमुछी मुक्ति की सांस ली इतने छोटे जीव को घर में पले कुटे बिल्लियों से बचाना भी एक समश्या ही थी आवशक कागज पत्रों के कारण मेरे बहार जाने पर कमरा बंद ही रहता मेरे कालेज जे लोटने पर जैसे ही कमरा खोला गया और मैंने भीतर पैर रखा वैसे ही गिल्लू अपने जाली के दुआर से भीतर आकर मेरे पैर से सिर और सिर से पैर तक दोड़ लगाने लगा तब यह है नित्य का करम हो गया मेरे कमरे के बहार जाने पर गिल्लू भी खिड़की की खुली जाली की रहाब आर चला जाता और दिन भर की लहरियों के जुंड का नेता बनाड हर डाल पर उचलता कूतता रहता और ठीक चार बजे वे खिड़की से भीतर आकर अपने जूले में जूलने लगता मुझे चोकाने की इच्छा उसमें न जाने कब और कैसे उत्पन हो गई थी कभी फूलदान के फूलों में छिप जाता कभी पढ़दे की चुन्नट में और कभी सौन जूही की पत्यों में मेरे पास बहुत से पसुपक्सी और उनका मुझे में लगाव भी कम ही नहीं है परन्तों उनमें से किसी को मेरे साथ मेरी थाली में खाने की इम्मत हुई है ऐसा मुझे इसमर्ण नहीं आता गिल्लों उनमें अपवाद था मैं जैसे ही खाने के कमरे में पहुंचती वे खिड़की से निकल कर रांगन की दिवार ब्रामदा पार करके इमेज पर पहुंच जाता और मेरी थाली में बैठना चाता बड़ी कठनाई से मैंने उसे थाली के पास बैठना सिकाया जहां बैठकर वे मेरी थाली में से एक एक चावल उठाकर बड़ी सफाई से खाता रहता काजो उसका पिरिया खाद्य था और कई दिन काजो ने मिलने पर वे अन्यच खाने की चीजे या तो लेना बंद कर देता या जूले से नीचे फैक देता था उसी बीच मुझे मोटर तुर गटना में आहाथ होकर कुछ दिन हस्पताल में रहना पड़ा उन दिनों जब मेरे कमरे का दरवाजा खोला जाता गिलू अपने जूले से उतर कर दोड़ता और फिर किसी दूसरे को देखकर उसी तेजी से अपने गोसले में जा बैठता जब उ जिससे ग्यात होता था कि वैए उन दिनों अपना प्रयाखाद कितना कम खाता रहा मेरी आवाज मेरी ऐस्वस्तता में वैटक्ये पर सिर्भाने बैठकर अपने नन्ने पंजों से मेरे सिर और बालों को इतने होले होले से लाता रहता कि उसका हटना परिचारिका के हटने का समान लगता गर्मियों में जब मैं दो पैर में काम करती रहती तब गिल्लू ने बहार जाता ने अपने जूले में बैठता उसने मेरे निकट रहने के साथ गर्मी से बचने का एक सर्फ था नया उपाय खोज निकाला था मेरे पास रखी सुराई पर लेट जाता और इस पर का समीब भी रहता और ठंडक में भी रहता गिल्हरियों के जीवन की यवदी दो वर्स से अधिक नहीं होती अत्य गिल्लू की जीवन यात्रा कांत आ ही गया दिन बर उसने ने कुछ खाया ने बहार गया रात में अंत की यातना में भीवय अपने जूले से उतर कर मेरे विष्टर पार आया और ठंडे पंजों से मेरी वही हतेली पकड़कर हाथ से चिपग गया जिसे उसने अपने बच्पन की मर्ण सन इस तिति में पकड़ा था पंजे इतने ठंडे हो रहे थे कि मैंने जाकर हीटर जलाया और उसे उस अंता देने का परियतन किया परंतु प्रभात की पर्थम किरण के सपर्ष के साथ ही वै किसी और जीवन में जागने के लिए सो गया उसका जोला उतार कर रख दिया है और खिड़की की जाली बंद कर दी गई है परंतु गिलहरियों की नहीं पीड़ी जाली के उस पार चिक चिक करती रहती है और सौन जुई पर वसंत आता ही रहता है सौन जुई की लटा के नीचे गिलू को समाजी दी गई है इसलिए भी कि उसे यह लटा सबसे अधिक पिरियत ही इसलिए भी उस लगुगात का किसी वासंती दिन जुई के पितांब छोटे फूल में खिल जाने का विश्वास मुझे संतोज देता है यह पार्ट आपको कैसा लगा किरपे वीडियो को लाइक करें सेयर करें तेता चैनल को सब्सक्राइब करें यह पार्ट के सब्दार्थ इनके अर्थों को जाने और याद करें अनायाश अचानक हरित्मा हरियाली काग वसंडी कोमा अवत्रीन परकट निस्चेश्ट बिना अर्कत के इस्तिर लगुगा छोटा शरीर आहात गायल मरनासन जमरत्यु के समीफो उशनता गर्मी पिताब पिले रंका धन्यवाद